सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। यदि आपने भी baikundchaturdashi के 14 दीपों वाला उपाय करने की सोचा है, baikundchaturdashi के दिन 14 दीप लगाने की सोचा है, तो उसका एक प्रैक्टिकली जरूर कीजिएगा कि हमको ये कैसे पता चले कि भगवान ने उन 14 दीपों को स्वीकार कर लिया है। उसके लिए एक छोटा सा प्रैक्टिकल करना। जब आप 14 दीप लगा दें तो 14 दीप लगाने के बाद जो एक गोल बत्ती वाला दीप होगा, उस दीप के ऊपर आपको एक कटोरी रखनी है और उस कटोरी को रखकर उस कटोरी में जो दीप की कालोच आ जाए उस कालोच को लेना है। और जब सुबह दीप ठंडे हो जाए तो सुबह 4 या 5 बजे ब्रह्म मुहूर्त नहीं तो सुबह के टाइम अगले दिन आपको एक गिलास में थोड़ा सा दूध लेना है और उस दूध में आपको उस कालोच को मिलाना है। थोड़ी सी कालोच आपको मिलानी है और मिलाने के बाद में दूध को हिलाना है। यदि दूध का कलर काला हो जाता है, दूध सफ़ेद से काला हो जाता है, तो भगवान ने उन दीपों को स्वीकार नहीं किया है। पर यदि उसका कलर केसरिया हो जाता है तो समझ लीजिएगा कि भगवान ने उस दूध, उन 14 दीपों को स्वीकार कर लिया है। इस प्रैक्टिकल को जरूर करिए देखिएगा। साथ ही साथ यदि कोई बच्चा बुद्धि विवेक से कमज़ोर हो, बुद्धि विवेक से विकलांग हो, डॉक्टर ने बोला हो कि इसको ठीक होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो उस दूध को जो कि केसरिया कलर का हो गया है, उसी दूध को आपको 2-3 चम्मच उस बच्चे को पिला देना है जिसकी, जिसको बुद्धि विवेक से कमज़ोर बताया गया है। उसमें थोड़ी सी शक्कर मिला के, यदि आप शक्कर ना मिली, ना भी मिलाएं तो उस दूध को बच्चे को पिला दीजिएगा। उस बच्चे की बुद्धि विकार ठीक होना प्रारंभ हो जाएगा और ठीक भी हो जाएगा। इस प्रैक्टिकल को जरूर करिए देखिएगा। गुरुजी ने स्वयं कहा है कि इस प्रैक्टिकल को जरूर करना, कहीं सीहोर वाला महाराज झूठ तो नहीं बोल रहा। तो एक बार इस प्रैक्टिकल को जरूर करिएगा कि जो हमने 14 दीप लगाए हैं, क्या वो 14 दीप भगवान नारायण ने स्वीकार करे या ना करे। तो इस प्रैक्टिकल को जरूर कीजिएगा। दूध में थोड़ी सी कालोच मिलाकर उस दूध को हिलाकर देखना, यदि काला हो जाए दूध का कलर तो भगवान ने स्वीकार नहीं करे, और यदि केसरिया हो जाए तो भगवान ने उन दीप को स्वीकार कर लिया है। सभी भक्तों को श्री शिवाय।